नमस्कार दोस्तों, हम आपको ले चलते हैं आगरखाल से कस्मोली की यात्रा पर आपको पता है आगरखाल का नाम सुनते ही याद आ जाते हैं रबडी और अर्ष से जो उत्रहखन की पारंपरी मिठाईया है टीरी करवाल जिले का गंगोतरी हाइवे पर बसा आगरखाल हिसी केश से नरेंदर नगर होते हुए बड़ा व्यापारिक के इंदर है आसपास और दूर दराज के गाउं की मंडी और बाजार है आगरखाल अगर हम आगरखाल को गाउं की लाइफ लाइन कहें तो अतिश्योक्ती नहीं होगी आगरखाल ही नहीं यहां के आसपास बसे गाउं की छटा ही निराली है कस्मोली गाउं के प्राकर्तिक सोगातों वाले बुग्याल से विंटर लाइन देखने का एक अलग ही आनन्द है तभी तो यहां का नजारा देखकर परिटक कहते हैं वह सच में उत्राखन बहुत खुब सूरत है प्राकर्ति की गोद में जे विविता का संसार, तितलियों और चिडियों का दिदार करते हुए नेचर ट्रेल का आनन्द लीजे साप साप बात तो ही यह है कि यहां प्राकर्ति आपके बहत करीब होकर भरपूर फोटोग्राफी से यादों को संजूने का मोका देती है सर्दियों में आएंगे तो विट्रलाइल लुभाईगी और गर्मियों में ठंडी हवाओं का लुफ उठाने का अपसर मिलेगा कुछ दिन पहले आगरखाल थोल था थोल तो आप जानते ही होंगे उत्राखंड में संस्कृति के रंगों से सजे मेलों को थोल कहते हैं अब इंतजार किस बात का है हम आपको बताते हैं क्या कुछ सांदार छंड रहे परेटन विभाके पहाडी पेडलर्स के साथ सजाएगे आगरखाल थोल के जहां सुर्यास्त की लालीमा का मन भर कर दिदार करते हुए चाई की चुस्किया हैं और दिन में साइकल राइडिंग का रोमांच और हवा से बाते करती पतंगों को आस्मान छुहाने की तमन्ना रात में धोल दमों की थाप पर मनान सजा है मनान में मिलता है पहाड की लजीज पारंपरिक वियंजनों का अनुठा स्वात पहले दिन की बात करते हैं साइकल राइडर्स का दल सुभर पांच वजे रंग बिरंगी और मजबूत पहाड के उचे नीचे पत्रीले रास्तों की हमसफर साइकलों के साथ दिहरादुन के माराना परताब चोक राइपूर से रोमांचक सफर पर रवाना हो गया उनको कस्मोली बुग्याल तक चलना ह रंग बिरंगी साइकलों की लंबी लाइड पहाड के घुमाओदार रास्तों पर एक गती से आगे बढ़ती देखना कभी नहीं भूलने वाला सीन है साइकलिंग एक्सपीडिशन में माहीर पहाडी पैडलर्स पहाड के उन रास्तों पर से होकर गुजरते हैं जहां साइकलों से पहले कोई नहीं पहुचा होता वो ढूनते हैं उन जगों को जहां परेटन की संभाव ना है कुल मिला कर कहें तो साइकल ट्रेल तलास करना पहाडी पैडलर्स का काम है हाथ हम बात कर रहे थे धैरद उन से कसमोली तक साइकल की सवारी की साइकल सवारों का उस्सहा बढ़ाने और उनके वेलकम के लिए नरेंदर नगर में ढोल दमों और फूल मालाओं के साथ मुझूद हैं राजकी विध्यालों के बच्चे बच्चों के खिलकिलाते चेहरे देखने से फूब उस्सहा बढ़ता है नरेंदर नगर टाउन हाउल में होसला बढ़ाने के लिए जिलादिकारी मयूर दिक्चित, मुख्य विकास अदिकारी, मनीश कुमार उप जिलादिकारी, नरेंदर नगर देविंदर नेगी, उप जिलादिकारी घंसाली, सैलेंदर नेगी, नरेंदर नगर पालिक अध्यक राजेंदर विक्रम सिंग पमार भी पहुंचे हैं वेलकम के बाद तीरी गड़वाल के जिलादिकारी मयूर दिख्षी साइकल दल को कस्मोली बुग्याल के लिए रवाना करते हैं नरन नगर से साइकल दल में नए साथी सामिल होते हैं यह है आगरखाल के साइकल राइडर्स का दल और ITBP राइडर्स विंटर लाइन रिजोर्ड के सुरेंदर कंडारी ने सभी राइडर्स एव महमानों का गरम चोशी से स्वागत किया नोईडा के राइडर्स का नेत्र तो परतीप ने थानी ने किया। अब बात करते हैं उन लोगों के जिनोंने अगरखाल थोल को परेटन विकास संग आजिविकास से जोड़नी के लिए भरपूर से यूग किया। हम बात कर रहे हैं देहरादुन के पाड़ी पैडलर्स, विंटर लाइन रिजोर्ट, ओफ रोड कैंप, कास्मोली हाइट्स, मेती आंदोलन, तीरी गड़वाल जिला परसासन, तीरी गड़वाल के जिला दिकारी मयूर दिक्षित, परेटन विभाग, शिक्षा विभाग सहित ग्रामिनों की, जिला परेटन विकास अधिकारी अतुल भंडारी एवं सहसी खेल अधिकारी खुशाल सिंग नेगी का योगदान सरहनी है रहा, आपको बता दें, सभी ग्रामबासियों ने आगरखाल थोल में बहुत उस्सहा से सभी गतिविदियों में हिस्सा लिया, मैला बच्चों की मदस से हाइकेन बाइक करते हुए राइडर्स आगे बढ़ रहे हैं, उस कस्मोली गाउं की ओर जो रिशिकेश के पास है, और इसको पहाड के यातरा रूट पर सबसे पहला बुग्याल माना जाता है, लगबग 5 किलोमेटर की ये यातरा अनोखा अनुभव द लेती है, वह क्या नजारा है, सच में जैसा सोचा था उससे भी बढ़कर मिली प्रकरती की सोगात, वास्तम में हम हिमाले के अंगन में हैं, जहां सब कुछ भूल जाने को मन करता है, पक्षियों का संगीत है, धारों की धवनी है, सीड़ी दार खेत दिखते हैं, हरी मकमली ग्हास का मैदान दिखता है, एक के बाद एक, जहां तक नजर जाए, वहां हरियाली से लग तक पहाड और फिर उसके बाद पहाड ही दिखते हैं, इससे भी बढ़कर अगर कुछ है, तो वह है ठंडी हवा का शपर्स, और हमारे से उपर सिर्फ और सिर्फ नीला आस्मा, ब उत्राखंड के प्राकरतिक सौंद्री की एक जहलक है, उत्राखंड में हिमाले उसके आंगन ने तो बहुत पिस्ताड लिया है, सभी एक दूसरी के और देखकर मुस्कुरा रहे हैं, कस्मोली के बुग्याल दिखते ही राइडर्स की पूरी थकान उतर गई, वो भूल गे, धहरा दून से तेज धूप में उचे नीचे धूल भरे रास्तों से होकर फिशतर किलोमेटर की साइकली आतरा की है, पेडल चलाने में पूरी जान जोगरी परती है, पसीना हो जाता है सरीर, हाँ, पेडो की छाओं से होकर गुजरना धाल पर मस्त होकर आगे बढ़ती साइ प्रकरती को निहरने के बाद बच्चो संग युवाओं ने पतंग वाजी का लुथ पूठाया, पहले जमीन पर एक गती में चल रही रंग-ब्रंगी साइकलों की लाइन, तो अब हवा में आस्मा की और बढ़ती रंग-ब्रंगी पतंग, पतंग को बादलों से छुआने क कि हसरत में सब कुछ भुला बैठे, ये बच्चे और ही हुआ। पेस कर रही है, मुझे तो वो फिल्मी गीत याद आ गया, ये कौन चितरकार है, ये कौन चितरकार है, बून जो बन गई मोती फिलम का ये गीत, मसूर गायक मुकेश ने साठ के दसक पे गाया था। फूब हो रही है, जिसको पिश्यू नून के साथ परोसा जा रहा है, ये बहुत सांदार है, वहा क्या स्वाद है। राजिसभट जी बता रहे हैं गाउं की पकडंडियों के बारे में ये कैसे बनती हैं, गाउं का जीवन कैसा है, क्या चुनोतियां है और क्या खास है यहां। खेती के तोर तरीकों और खास फसलों की जानकारी दे रहे हैं, इस्थानिय इस्थर पर आजिविका के स्रोतों पर बात कर रहे हैं, आसपास के जंगलों में कौन से जीव रहते हैं और बनस्पतियों के खजाने में ऐसा क्या है जो हमारे लिए बहुत उप्योगी है। उन्होंने ग्राम यात्रा कराने के साथ ये विवित्ता पर भी फोकस किया। उनसे बहुत कुछ सीखने जानने को मिला सच में राजिसभर जी के पास जानकारियों और अन्वहों का भंडार है। अनन्त इन पलों में वो सुन रहे हैं लोग की साथ ही पहाड के वादे यंत्रो और ढोल की थाप पर मगन होकर जुमने लगे ग्राम यात्रीयों। बहुत आनन्द आया। सच में यही जीवन है। पहाड के व्यंजिनों का स्वात्पन मिराला है एकदम सुध और पॉस्टिक। आगरखाल थोल के दूसरे दिन छेतर के विद्यालियों जिनमें राज के इंटर कॉलेज फकोट, राज के इंटर कॉलेज दुआधार, राज के इंटर कॉलेज बेटधार, हाइ स्कूल लवेदन, उंकारानन जूनिर हाइ स्कूल आगरखाल के 160 बच्चे कस्मोली बुग्य साथ ही गाउं और सहर से आई महलाओं के वीज भी रशाकसी का आयोजन किया गया यहां बाजी मारी गाउं की महलाओं ने पता है क्यूं यह सुध्ध और एकदम चेवी कनाज का दम है जो भरपूर ताकर देता है अब आगर खाल थोल अपने अंतिम पड़ाओं पर है जहां इ पॉल में पधारे सभी लोगों को पक्षियों एबम प्रकरती के गहन जानकार विशेशग्य राजसभड ने पहाड और यहां की संस्कृति की कहनियां सुनाई उन्होंने हमारे वातावरण में रोजाना आ रहे बदलावों को बताया ताकि नई पीडियां प्रकरती और संस प्रकरती को बचाने के लिए कुछ कदम चल पड़े हैं प्रेटन विबात के साथ आयोजग संस्ता पाड़ी पैडलर्स के संस्तापत गजिंद रोमोला आगर खाल थोल के उद्दिश ये पर बात करते हैं उनका कहना है आगर खाल थोल एक सफल कदम रहा सासिक प्रेटन को बढ़ावा देना लोकल टूरिजम के साथ साथ एडवेंचर टूरिजम को भी बढ़ावा देना साथ ही इस्थान ये खादी उत्पादों की पहुँच बढ़ाना इसके उद्दिशों में परमुक है एडवेंचर, इस्पोर्ट्स, एक्सपर्ट, अजेकंडारी और रित करती है ये वो सुरुवात है जो बहुत पहले ही हो जानी चाहिए थी खेर देराए दुरुस्त आए अगली बार फिर आगर खाल्थोल प्रकरती सस्कृति के साथ अठुट्टिस्टों को बना कर रखते हुए आर्थिक सम्रदी के लिए कदम ताल करेगा क्योंकि हम सब कंधे से कंधा मिला कर खड़े हैं अगली बार फिर आगर खाल्थोल में मिलने का बादा करते हुए आपसे विदा लेते हैं जे भाराज जे उत्राकंड